और फ्रेंड्स, मैं एक और भी स्टोरी आपको बताते चलूँ। शायद फ्रेंड्स आपने sikander badshah का नाम सुना होगा। sikander badshah, लोग उनको विश्व विजेता भी कहते हैं कि वो पूरा विश्व को जीत लिया था। तो अब तो जो विश्व को जीत लिया ना, उसके पास धन है की कमी है, ना तो संपत्ति कमी है। लेकिन जब sikander badshah भी मरने लगा तो उनके जो चाहने वाले थे, करीब थे, सबको बुलाया और कहा, कहा कि देखिए अब तो मेरी अब जीवन बिल्कुल करीब है, यानी अब मृत्यु मेरी करीब है, लेकिन याद रखना एक मेरा प्रॉमिस है, इस प्रॉमिस को आप लोग ज़रूर निभाना। तो सब लोग भाई अब तो विश्व विजेता, सब लोग ध्यान से हाँ हाँ निभाएंगे। तो देख कहना कि अगर मैं मर जाऊं, मरने के बाद मुझको गुस्ल कराना नहीं, स्नान कराना, लेकिन कफन जब शरीर में पहनाना तो नियम यह होता है कि कफन के बाहर कोई हाथ नहीं निकाला जाता है, सारे अंदर होते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि जब मैं मर जाऊं कि नहलाने के बाद वो कफन आप डालेंगे, लेकिन कफन से मेरे दोनों हाथ ऐसे बाहर रहना चाहिए और बाहर रहना चाहिए। आज जब आप कब्र की तरफ ले जाओगे तो ऐसा ही बाहर ही रहना चाहिए। अब तो भाई बादशाह थे तो सब लोग सुने, और कहने के बाद कुछ दिनों के बाद उनकी इंतकाल कर हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। अब क्या होता है, सारे लोग उसको भाई गुस्ल स्नान कराते हैं, फिर कफन पहनाते हैं, कफन पहनाने के बाद दोनों हाथ बाहर कर देते हैं। लेकिन ये माजरा, ये माजरा किसी को समझ में आता नहीं है कि आखिर sikander badshah ने अपने दोनों हाथ कफन से बाहर क्यों कराए। जब उनके डेथ बॉडीज़ को जब उनके लोग लेकर कब्र की तरफ चलने लगे तो बहुत सारे जो रोड पर देखते हैं ना जी, तो कहने लगे अरे माजरा क्या है कि देखो ना दोनों हाथ इनके कफन से बाहर है। किसी की ये माजरा समझ में नहीं आती है। लेकिन उस ज़माने में भी एक बहुत प-, पहुँचे हुए फ़कीर थे, लोगों ने उनसे पूछा कि आखिर ये sikander badshah ने अपने हाथ को कफन से बाहर क्यों निकाला। तो उस फ़कीर ने बहुत बता, बताया लोगों को कि देखिए sikander badshah जो विश्व विजेता था, दुनिया को जीत लिया था, उनके पास धन की कमी नहीं थी, दौलत की कमी नहीं थी, दुनिया की सारी पूरी हो गई थी। लेकिन मरने के वक्त उनको एहसास हुआ कि ये सब दिखावा है, इससे कुछ होने वाला नहीं है। अगर आदमी जाता है दुनिया से तो खाली हाथ जाता है। तो कफन से बाहर निकालने का मीनिंग है कि ये sikander badshah दुनिया को एक मैसेज देकर जा रहे हैं कि आज हम जो विश्व विजेता थे, दुनि-, दुनिया को जीत लिए थे, आज हम भी जा रहे हैं तो खाली हाथ जा रहे हैं।
ये लोगों को एक मैसेज देना चाह रहा है कि दुनिया से कुछ लेकर नहीं जाना है। आपकी जो क्वालिटीज़ है, आपकी गुण है, आपने जो अच्छा काम किया है वही दुनिया में रह जाता है। उसी क्वालिटीज़ को, उसी गुण को लोग याद करते हैं और किसी चीज़ को याद नहीं करते हैं। आप हम महात्मा गांधी की बात कर ले, विवेकानंद की बात कर ले, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की बात कर ले, क्या इनको हम बिल्डिंग के लिए याद करते हैं, इनकी धन के लिए याद करते हैं? नहीं, इनकी क्वालिटी को याद करते हैं, इनकी गुण को याद करते हैं, इनकी स्कॉलर को हम लोग याद करते हैं। इसीलिए स्टूडेंट्स, हम आपसे भी अपील करेंगे, एडवाइस करेंगे कि आप नेक काम, अच्छा काम करते रहें, उसकी रिजल्ट ना देखें। बहुत अच्छा काम का रिजल्ट बहुत देर से मिलता है, बुरा काम का रिजल्ट तुरंत ही मिल जाता है। इसीलिए हम लाइफ में अच्छा काम करते रहें और केवल अपने मेहनत पे बिलीफ रखें। आप एक दिन यहाँ भी कामयाब होंगे और मरने के बाद भी आप कामयाब होंगे।